आबकारी नीति घोटाले के मामले में दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia की जमानत के मामले पर Supreme Court अब 12 अगस्त यानी अगले सोमवार को सुनवाई करेगा। आज सोमवार को इस मामले में सुनवाई हुई और सुनवाई के दौरान Manish Sisodia की तरफ से वही दलीलें दी गई कि उनकी गिरफ्तारी अवैध है, नियमों के मुताबिक नहीं है और जाँच एजेंसी सीबीआई और ईडी को इसमें फिलहाल कोई भी चीज ऐसी नहीं मिली है, मनी ट्रेल नहीं मिला है जिसकी वजह से उन्हें गिरफ्तार किया गया। इस पर ईडी की तरफ से additional solicitor general SV Raju ने अदालत को दलीलें दी और उन्होंने कहा कि इसमें बहुत सारी चीजें जो सबूत हैं, पर्याप्त सबूत हमारे पास हैं, जिसमें ये सारी चीजें हैं कि Manish Sisodia इस पूरे मामले में किंगपिन रहे हैं, उनको सारी चीजों की जानकारी रही है। साथ ही जो आबकारी नीति बनाई गई उसमें थोक व्यापारियों को, चूंकि आम आदमी पार्टी की ये योजना थी कि वो आबकारी नीति से कमीशन के जरिए यानी रिश्वत के जरिए वो चुनाव का खर्च या फिर आमदनी, अतिरिक्त आमदनी हासिल करे, और इसी वजह से इन्होंने थोक व्यापारियों का कमीशन बढ़ाया, पांच फीसदी से बारह फीसदी किया गया। इसके लिए विजय नायर जो मुख्यमंत्री के आवास के बिल्कुल बगल में रहते थे, एक मंत्री के बंगले में रहते थे बिना किसी सरकारी ओहदे के, उन्होंने सारी बातचीत की और उन्होंने शराब निर्माता कंपनियों से बातचीत करने के बाद ये सारी चीजें जो योजना है वो सारी उन्होंने बनाई और Manish Sisodia, अरविंद केजरीवाल और इन तमाम लोगों ने मिलकर उसे एग्जीक्यूट किया है। लिहाजा हमारे पास वो 100 करोड़ रुपए रिश्वत के रूप में मांगने के सबूत हैं, जिसमें से 45 करोड़ का मनी ट्रेल हमने पता कर लिया है, जो गोवा के चुनाव में कैश पैसा लगाया गया, यानी सारा खर्च कैश में किया गया और नकद ही रिश्वत के पैसे लिए गए, नकद ही खर्च किया गया। लिहाजा उसका सबूत सिर्फ वही लोग हैं जिन्होंने पैसे लिए और जिन्होंने खर्च किए। ऐसे में हम कहीं और से भी कोई गवाह नहीं लेकर आए हैं, आम आदमी पार्टी के ही वो लोग गवाह हैं जो इस पूरे मामले में चुनाव लड़ भी रहे थे, खर्च कर रहे थे और जिनको पैसे मिले हैं, उन सारे लोगों के बयान हैं। इसके अलावा उन्होंने साफ कहा है कि चूंकि हमारे पास ये सारे सबूत मिल रहे हैं और जिस तरह से मामला लटकाने की बात अरविंद Manish Sisodia कर रहे हैं, तो मामला लटकाने की बात यह है कि हमारी तरफ से कोई लटकाने का काम नहीं किया जा रहा है, बल्कि Manish Sisodia की तरफ से लगातार इनके वकील कहते हैं कि उन्हें दस्तावेजों का इंस्पेक्शन करना है और उनसे इंस्पेक्शन को लेकर लगातार टाइम बढ़ा, बढ़ाया जा रहा है। इस पर पीठ ने भी कहा कि चूंकि ये मामला अभी तक अवकाशकालीन पीठ के समक्ष आया था, हमारे सामने पहली बार आया है, लिहाजा हम इस मामले में कुछ चीजों का अध्ययन भी कर लेते हैं और अगले सोमवार को इस मामले की सुनवाई तय कर दी है। यानी आज भी Manish Sisodia को इस पूरे मामले में राहत नहीं मिल पाई है। राहत के लिए उन्हें कम से कम अगले सोमवार तक इंतजार करना पड़ेगा। अगले सोमवार को सुनवाई पूरी हो जाए तो उम्मीद की जा रही है कि अगर जजमेंट रिजर्व भी हो जाता है, क्या अदालत उनको अंतरिम जमानत देने का कोई आदेश पारित करती है, ये देखना दिलचस्प होगा। कैमरामैन नासिर खान के साथ संजय शर्मा।